1.4.2 चैन और विकास, सेलेक्शन और एवॉलुशन बीगल का सफर खत्म हुआ तो डार्विन इंगलेंड लोट कर अपने अध्यन का विवरंट तयार करने लगे उनके दिमाग में उन दिनों चल रहे कृत्रिम चैन, आर्टिफिशल सेलेक्शन यानि मनुष्य द्वारा अपनी इच्छा अनुसार लक्षनों का चैन कर जानवर और पौधों की अलग-अलग प्रजाती तयार किये जाने की बात थी उनके मन में यह विचार आया कि अगर मनुष्य नई प्रजाती तयार कर सकता है तो क्या प्रकृती में दिखने वाले इतने विविज्य प्रकृती में निरंतर होने वाली किसी चैन प्रक्रिया का नतीज़ा है मनिश्य द्वरा पसंदिदा लक्षनों का चुनाव कर जीव उत्पन्न करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है डार्विन ने इसी के आधार पर सुझाया की प्रक्रितिक चैन, नैच्रल सेलेक्शन यानि प्रक्रिती में स्वतह चलने वाली चैन की प्रक्रिया से दुनिया के अधिकांश जीवों की उत्पत्ति हुई है क्रिया कलाब 2 कुछ चित्र दिये गया है इन्हें देखकर तर्क सहिद बताईए कि चित्र में किस प्रकार का चैन दर्शाया गया है क्या आप जानते हैं? यह कृत्रिम चैन का ही नतीजा है कि आज धान, गेहु, इत्यादी की हजारों किसमें पाई जाती है सबजियों में भी कई किसमें और प्रजातिया, मनिश्योदारा, चैन का नतीजा है डार्विन के बीगल यातरा के लगभग 20 साल बाद एक और वग्यानिक इंगलेंड से अमेरिका तथा एशियाई द्वीपो तक बीगल जैसे खोजी यातरा में निकले थे यहां अलफरेट रसेल वैलेस थे मुख्यरुप से तितलियों और कुछ स्तंधारी जियों का अध्यान किया और डार्विन जैसे निश्कर्श पर पहुँचे सुझाया कि प्रजातिया पुरुवर्ती प्रजातियों से ही उत्पन्न होती है